नमस्कार दोस्तों, आज हम उत्तर प्रदेश स्पेशल में राज्य के विभिन्न आयोगों के अध्यक्ष पद पर जो नए नए नियुक्तियाँ की गई हैं उनके बारे में जानेंगे। दोस्तों, यूपी के लगभग सभी एग्जामों में इस टॉपिक से एक से दो प्रश्न हमेशा ही पूछे जाते हैं। ठीक है दोस्तों, इसलिए ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसे लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही इसका पीडीएफ की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, जहाँ से आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं या आपको पॉज करके वीडियो को आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल राम कौन है? तो श्री राम नाईक हैं। ध्यान रखिएगा, यह उत्तर प्रदेश के चौबीसवें राज्यपाल हैं। ठीक है दोस्तों, दूसरा पॉइंट है, उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ हैं। यहाँ ध्यान रखिएगा कि योगी आदित्यनाथ कार्यकाल के रूप में तो तैंतीस चौंतीसवें मुख्यमंत्री हैं उत्तर प्रदेश के, लेकिन व्यक्ति के रूप में यह बीसवें व्यक्ति हैं। ठीक है, मुख्यमंत्री के रूप में। तो ध्यान रहेगा आपको। चलिए, उत्तर प्रदेश के वर्तमान उप मुख्यमंत्री, ध्यान रखिएगा उप मुख्यमंत्री का कोई संवैधानिक प्रावधान नहीं है। ठीक है, इस वर्तमान में दो उप मुख्यमंत्री हैं उत्तर प्रदेश के, एक हैं श्री केशव प्रसाद मौर्य और दूसरे हैं श्री दिनेश शर्मा जी। अगले पॉइंट को देख, चौथा पॉइंट है, उत्तर प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष श्री हृदय नारायण दीक्षित जी हैं। ठीक है, पांचवा पॉइंट जो है, उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सभापति रमेश यादव जी हैं। ठीक है, छठा पॉइंट है, विधानसभा प्रतिपक्ष नेता, अर्थात विधानसभा में विपक्ष का नेता कौन है? तो वो हैं श्री राम गोविंद चौधरी जी। सातवां पॉइंट, इलाहाबाद उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश किसे नियुक्त किया गया है? वह है न्यायमूर्ति गोविंद माथुर जी को। पांचवें राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो वह है आनंद मिश्रा जी। यहाँ ध्यान रखिएगा, राज्य वित्त आयोग एक संवैधानिक आयोग है जिसका गठन संविधान के भाग नौ अनुच्छेद दो सौ तिरालीस आई के तहत होता है। ठीक है, वहीं नौवां पॉइंट है, राज्य सूचना आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो जावेद उस्मानी को। दसवां पॉइंट है, लोकायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त के रूप में वह है संजय मिश्रा को। ठीक है दोस्तों, अगला पॉइंट देखते हैं।
ग्यारहवां पॉइंट है, उत्तर प्रदेश के महाधिवक्ता के रूप में राघवेंद्र सिंह को नियुक्त किया गया है। बारहवां पॉइंट है, उत्तर प्रदेश महिला आयोग की अध्यक्षा कौन है? वह है विमला बाथम जी। ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये। तेरहवां पॉइंट है, राज्य मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? तो वो है मनोज कुमार जी। चौदहवां पॉइंट एस सी एस टी आयोग के अध्यक्ष कौन है? उत्तर प्रदेश एस सी एस टी आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो वो है ब्रिज लाल जी। पंद्रहवां पॉइंट उत्तर प्रदेश अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष तनवीर अहमद उस्मानी जी हैं। सोलहवां पॉइंट उत्तर प्रदेश विधानसभा में मनोनीत आंग्ल भारतीय प्रतिनिधि कौन है? तो वो है डेजिल जॉन गोडिल। यहाँ ध्यान रखिएगा, संविधान में विधान ये उल्लिखित है कि विधानसभा में राज्यपाल एक सदस्य को मनोनीत कर सकता है, आंग्ल सदस्य को मनोनीत कर सकता है, ठीक है। सत्रहवां पॉइंट है, उत्तर प्रदेश के नए जीडीपी डीजीपी कौन है? तो वह है आपके ओपी सिंह या ओम प्रकाश सिंह जी। अट्ठारहवां और अंतिम पॉइंट है, लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में प्रभात कुमार जी को लोक लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। चलिए दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ से लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।